क्या मुस्लिम धर्म को मानने का दिखावा करती हैं देपिका? क्या पात साल बाद भी पती के धर्म को दिल से अपना नहीं पाई हैं शोयब की बेगम? देपिका की इस हरकत पर बुरी तरह से भड़के हैं फैंस? यूजर्स लगा रहे हैं देपिका पर धर्म को लेकर दिखावा करने का शौकिंग इल्जाम जी हाँ एक बार फिर विवादों में घिर गई हैं टीवी की संसकारी बहू देपिका कककर यूँ तो जब से देपिका ने शोयब इबराहिम संग घर बसाने के लिए मुस्लिम धर्म अपनाया और देपिका सिर्फ फैज़ा बन गई तब ही से टीवी की सिमर बहू अपने ससुराल के रंग में पूरी तरह से रंग गई हैं देपिका ना सिर्फ रोजे रखती हैं बलकि अपने ससुराल के हर रीती रिवास को शिदत से निभाती हैं देपिका सिर्फ पर दुपट्टा लिए नजर आती हैं यहां तक कि अब उनकी बातों में भी ससुराल की जलक ही दिखती हैं लेकिन लेकिन अब इब्राहिम परिवार की इसी बहु पर लगा है मुसलिम धर्म को फॉलो करने का दिखावा करने का शॉकिंग इलजाम सोशल मीडिया यूजर्स का कहना है कि दिपिका सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए मुस्लिम धर्म को फॉलू करने का दिखावा करती हैं दिल से वो अपने पती के धर्म को नहीं मानती हैं और ये सब हुआ है एक ब्लॉग की बज़ा से जिसे देखने के बाद लोग शोईव इब्राहिम की बीवी पर ऐसा शोकिंग इलजाम लगा रहे हैं दरेसल हाली में दिपिका की ननत सबा इब्राहिम ने मुंबई में अपना नया घर खरीदा है अपने नये घर बे ग्रह प्रवेश करने की मौके पर सबा ने घर में कुरान ख्वानी का आयोजन भी किया था खुशी के इस मौके पर भाबी देपिका कक्कर भी बेटे रूहान के साथ नननत के घर पहुची थी अपने व्लॉग में सबा ने कुरान खुआनी और परिवार में दिखे खुश्णुमा माहौल की जलक भी फैंस को दिखाई है हाला कि सबा के इसी व्लॉग को देखने के बाद अब दिपिका पर लोगों का गुसा फूटा है दरेसल जिस वक्त सबा के घर में कुरान खुआनी का पार्ट चल रहा था उस वक्त घर के सभी सदस्य सबा के व्लॉग में दिख रहे हैं लेकिन दिपिका कहीं नजर नहीं आ रही है वही कुरान खवानी का पार्ट खत्म होने के बाद ही एक बाफिर से दिपिका व्लॉग में नजर आने लगती है इसी व्लॉग को देखने के बाद कुछ यूजरस ऐसे हैं जो दिपिका पर आरोफ लगा रहे हैं कि आक्टरेस सिर्फ मुस्लिम धर्म को फॉलो करने का दिखावा करती हैं एक यूजर ने सबा की तारीफ करते होए दिपिका पर तंच कसा है और सवाल पूछा है कि जब दुआ पढ़ी जा रही है तब दिपिका और उनकी मौम कहां है तो एक ने लिखा है दिपिका कुरान खुआनी में नहीं दिख रही हैं सिर्फ दिखावा करती हैं वो तो एक और यूजर ने आक्टरोस को ट्रॉल करते होए लिखाए कि दिपिका सिर्फ दिखावा करती हैं और लोगों को बेवकूफ बनाती है बता दें कि दिपिका ककड उन टीवी अक्ट्रेसेस में से एक है जिनकी फैन फॉलोइंग तगडी है फिर भी उन्हें सोशल मीडिया पर अक्सर ट्रॉल किया जाता है बीते दिनों तो कुछ नेटिजन्स ने अक्ट्रेस पर ननन्त सबा को भड़काने का आरोब भी लगा दिया था एर रिपोर्ट इट्वेंटीफोर